गुड आफ्टरनून सर, मेरा नाम Prateek है, मैं इजी life insurance कंपनी से आया हूँ। आपके दस मिनट लेना चाहूँगा अगर आपकी इजाज़त हो तो।
नहीं, मुझे कोई इंश्योरेंस नहीं चाहिए।
सॉरी सर, आपको फिर से डिस्टर्ब कर रहा हूँ। एक बार मेरी बात सुन लीजिए, मैं प्रॉमिस करता हूँ दस से ग्यारहवां मिनट नहीं होगा, आपका फ़ायदा ही होगा सर। सर, जैसे लाइफ में कुछ भी प्रेडिक्टेबल नहीं होता है सर, तो हमारी जो इजी life insurance कंपनी है वो ऐसे टाइम पे इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है जो कि आपको हेल्थ के इश्यूज होते हैं और या फिर आपकी फैमिली के हेल्थ के इश्यूज होते हैं। ये हमारी कंपनी का ब्रोशर है, इसमें देखिए सारी पॉलिसीज लिस्टेड हैं। सिक्स लाख की पॉलिसी है, थर्टी थाउजेंड प्रीमियम है, वन ईयर का लॉकिंग पीरियड है। तो आपको, आप बताइए इसमें से कोई भी चूज़ करिए, मैं आपको इसके बारे में बता सकता हूँ।
दस मिनट हो गए आपके, चलिए। अरे यार तुम फिर आ गए।
सॉरी सर, मैं अपना मोबाइल भूल गया।
हम्म।
Thank you sir.
गर्मी बहुत है बाहर, पानी पियोगे?
जी। थैंक यू सर, मैं चलता हूँ।
अच्छा एक बात बताओ, ये इंश्योरेंस क्यों बेचते हो?
सर, आपके दस मिनट मैंने ऐसे ही ज़ाया नहीं किए थे। मेरा मानना है कि लाइफ में सिक्योरिटी बहुत ज़रूरी है और, और भगवान ना करे कुछ गलत हो जाए तो हमें हमेशा तैयार रहना चाहिए।
अच्छा मतलब मैं मैं जिंदा रहता तो तुम्हारा प्रोडक्ट यूज़ ही नहीं कर सकता?
नहीं नहीं सर, ऐसी बात नहीं है।
नहीं ऐसा ही तो है ना, अगर मुझे तुम्हारा प्रोडक्ट यूज़ करना है तो मुझे मरना ही पड़ेगा, नहीं तो कोई फ़ायदा ही नहीं है।
I am sorry sir.
अरे यार तुम तो बुरा मान गए। अरे मुझे पता है इंश्योरेंस के बारे में, इसलिए तुम्हारी टांग खींच रहा था। पीते हो?
जी जी।
Would you like to have a drink?
Sir, मैं बिल्कुल नहीं पीऊँगा अभी।
अरे ठीक है यार, तुम्हें पीना है पियो, नहीं पीना मत पियो।
सर, अगर आप चाहें तो मैं आपको फैमिली प्लान बता सकता हूँ इंश्योरेंस का।
अरे भैया नहीं, तू रिलैक्स करना यार, सिर से पाँव तक पसीना पसीना होकर रखा है।
वैसे दिन में कितनी बेचनी पड़ती है पॉलिसी?
सर एक दिन में टारगेट दो से तीन पॉलिसीज़ का होता है।
दो से तीन। और आज कितनी बिकी?
अभी तक तो एक भी नहीं।
तो तीन तो बच गया, फिर आज का टारगेट तो नहीं मीट कर पाओगे तुम।
ऐसा ही है सर, कभी पूरा होता है कभी नहीं होता।
सही है यार, जी चाहे जितनी भागदौड़ कर लो, टारगेट्स कभी मीट नहीं होते।
सर आपने नहीं बताया आप क्या करते हैं?
मैं बस यूं ही समझ लो कि मैं भी तुम्हारी तरह खच्चरों वाले ही काम करता हूँ।
सर एक बात पूछूं?
हम्म
आपको पढ़ने का शौक है क्या?
हाँ,
और लिखने का भी?
तुम्हें ये किसने बोला कि मुझे लिखने का शौक है?
नहीं सर, ऐसे ही लगा तो पूछ लिया।
अब तुम ऐसे वाइल्ड गेसेस मार रहे हो तो हाँ, थोड़ा बहुत, ज़्यादा कुछ नहीं।
सर लिखने का शौक तो मुझे भी है, कुछ सुनाइए ना।
बोला ना ज़्यादा कुछ नहीं, सुनाने लायक नहीं है।
Okay sir.
अगर फितरत की कलम होती हमारे हाथों में तो दास्तान कुछ और लिख रहे होते। ख्वाबों से तो कब का रिश्ता टूट चुका, अरमानों के बांध भी दिख रहे कोहरे में खोते।
अपनी किस्मत खुद बनाने की सलाह तो सुनी है, हाथ की लकीरों को बदलने वाले भी खूब देखे। आज नजरें झुकाए जब अपने हाथ को देखा करते हैं, सोचते हैं इन खुरदुरे निशानों को मिटाएं कैसे।
मैं एक राइटर बनना चाहता था, बहुत अच्छा लिखता था, पर बन नहीं पाया।
क्यों?
शायद हिम्मत, शायद किस्मत।
सर आप अकेले रहते हैं? मेरा मतलब फैमिली, वाइफ?
मेरा डिवोर्स हो चुका है।
I am sorry sir.
तुम बताओ, तुम्हारी शादी हो गई?
जी।
लव या अरेंज?
अरेंज्ड। ये लव शव तो आप जैसे बड़े लोगों के यहाँ होता होगा सर, हमारे यहाँ तो मेरा मतलब वो नहीं था सर, I am sorry.
अच्छा वो तुम्हारी इंश्योरेंस पॉलिसी में ना मेरे को कुछ डाउट्स थे।
जी पूछिए।
आ, ये किन किन सर्कमस्टांसेस में कवरेज देती है?
सर गॉड फॉरबिड अगर डेथ नेचुरल कॉजेज से होती है एक्सीडेंट से होती है या मर्डर से भी तो कवर के लिए हमारा हमारी कंपनी लायबल है सर।
अच्छा और सुसाइड के केस में?
सुसाइड सुसाइड तो क्रिमिनल ऑफेंस है सर।
पर है तो डेथ ना।
सुसाइड करना गलत है मेरा मतलब अननेचुरल है।
अरे तुम कौन होते हो सुसाइड को जज करने वाले? तुमको क्या पता सामने वाला कितनी तकलीफ़ में है?
सर अगर लाइफ में प्रॉब्लम है तो उसे सॉल्व करने की कोशिश करनी चाहिए।
अच्छा तो तुम बताओ मुझे कि आज की डेट में तुम अपनी लाइफ में अपने लिए क्या कर रहे हो? अरे नहीं, तुम तो लिखते हो। लिखते हो ना?
कुछ खास नहीं लिख पाता। अब तो सारा वक्त लाइफ की भागदौड़ में ही निकल जाता है।
और तुम खुश हो?
मेरे खुश होने ना होने से क्या फ़र्क पड़ता है?
मैं यहाँ बैठा हूँ तुम्हारे सामने। मुझे देखकर तुम्हें यह नहीं लग रहा कि तुम्हारी लाइफ कितनी बेकार हो सकती है आगे जाके। रोज दोपहर में अकेला बैठकर यहाँ पर दारू पीता रहता हूँ। और तुम ऐसी लाइफ जीने की तरफ़ बढ़ रहे हो? अरे कुछ करो, इससे पहले कि वो तुम्हें भी अंदर से खोखला बना दे।
वो? वो कौन?
कुछ नहीं। देखो, मेरा टाइम तो निकल चुका है। पंद्रह साल से अपने आप से लड़ रहा हूँ। हर वक्त। लेकिन तुम्हारे पास तो टाइम है।
अब हर चीज़ अपने हाथ में नहीं होती है सर।
अरे यार, तुम समझ ही नहीं रहे हो। तुम्हें पता नहीं अकेलापन कैसा महसूस होता है। अच्छा एक काम करना। यहाँ से ठेके पे जाना, दारू उठाना और अकेले घर पे बैठ के पीना। और फिर सोचना, कितना टाइम हो गया तुम्हारी शादी को?
दो साल।
बच्चे हैं?
नहीं।
और तुम ये सब कुछ करके खुश हो? घर की सब जरूरतें पूरी हो रही है?
हम्म, पता नहीं। घर तो चल रहा है।
सुबह से लेकर शाम तक शर्ट टाई लगाकर दुनिया को चूतिया बना रहे हो तुम, और खुद भी बन रहे हो। सब पता है मुझे, मैं जानता हूँ कि तुम्हारे घर में कितनी खुशियाँ आ रही हैं और तुम्हारे मन में कितनी।
सर देखिए ना आप मुझे जानते हैं ना आप मेरे घर के बारे में कुछ जानते हैं। तो हम दोनों ये बात ना करें तो ज़्यादा अच्छा होगा।
क्यों क्यों? डर लग रहा है कि झूठ टिक नहीं पाएगा।
कोई झूठ नहीं है सर। मैं जानता हूँ मैं क्या कर रहा हूँ और क्यों कर रहा हूँ।
तू कुछ नहीं कर रहा है भाई, कुछ भी नहीं। ना तो तू वो काम अच्छे से कर रहा है जो तुझे करना चाहिए, और ना तू वो काम कर रहा है जो तू कर सकता था।
मैं इसके बारे में बिल्कुल बात नहीं करना चाहता।
क्यों? सच बात बोल रहा हूँ तो कड़वी लग रही है।
मुझे कोई एक्सप्लेनेशन नहीं देनी है। Thanks for the drink
अरे अरे अरे, रुको रुको, कहाँ जा रहे हो? घुटन होती है ना अंदर ही अंदर। नफरत है ना अपने आप से। हिम्मत नहीं है ना फेस करने की।
हाँ होती है घुटन। आपको क्या पता मैं किस दौर से गुजर रहा हूँ? रोज ये शर्ट टाई पहन के पॉलिसीज़ बेचने निकलता हूँ और दिन भर के धक्के खाकर जब घर पहुँचता हूँ तो बीवी के ताने सुनने पड़ते हैं। गैस नहीं है, राशन नहीं है, कार नहीं है। घिन आती है खुद पर। लगता है कि वो क्या चीज़ है जिसके लिए मैं जी रहा हूँ। इतनी सी भी हिम्मत नहीं है कि अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से एक बार जी सकूँ। अगले दिन फिर सुबह वही सब।
क्या?
को, कोई है वहाँ पे।
कहाँ?
मुझे लगा मुझे लगा कोई हमें देख रहा था।
क्या?
मुझे मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं जा रहा हूँ।
कौन था वहाँ पे?
नहीं पता।
किसे देखा तुमने? तुम ये कैसे महसूस कर सकते हो?
को, कोई हमें देख रहा था।
कोई और ये कैसे महसूस कर सकता है?
नहीं पता मुझे।
यहाँ पे कोई है जो मुझे देखता रहता है। आज तक मैं ये सोचता रहा कि मेरे अंदर की बेबसी है। हमेशा, हर वक्त।
तुम पागल हो अगर मैं एक मिनट भी यहाँ रहा तो मैं भी पागल हो जाऊँगा।
मुझे इस बात का, मैं पागल नहीं हूँ, एहसास दिलाता रहता है कि मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाया। क्या वो वो था? तो वो तुम्हें कैसे देख सकता है?
तुम तुम, तुम मैं जा रहा हूँ ऐसे।
तुम तुम ऐसे नहीं जा सकते। तुम तुम अगर जाना चाहते हो, मुझे मार डालो मार डालो मुझे।
क्या बकवास है ये? जा ऐसे।
मार डालो मुझे। मुझे मरना ज़रूरी है।
क्या? अरे छोड़ो।
तो देखो, तुम समझो मेरी बात को। देखो, तुम समझ नहीं रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मुझे मार डालो, मुझे मार काफ़ी वक्त गुजर चुका सूरज को निकले हुए। साँझ की परछाइयों ने कब का डेरा डाल लिया। न जाने ये घनघोर अंधेरा है या अभेद कोहरा। डर है कि कहीं देर ना हो जाए सुबह होते होते।